Trust me, they are fooling you. तो आप लोग बोलोगे sir then why you are talking about hundred days. Now I am going to talk about hundred days of preparation for those who have already started. तो इन सौ दिनों में कैसा अप्रोच होना चाहिए, क्योंकि जैसे हम एग्जाम के करीब आते हैं, आप मतलब भाई पाणिनि के अवतार हो जो कि मतलब एक बार पढ़ लिया बस यहाँ आ गया, और आपका पढ़ने का स्पीड इतना ज़्यादा हो कि आप शेरलॉक होम्स के भी बाप हो, तो बात अलग है। Hello friends, welcome again in A V K S Academy. My name is Vinay and <clears throat> today we are going to talk about how to prepare for C A P F exam in these last hundred days. Okay, तो uh, सबसे पहले एक बात मैं क्लियर करना चाहूँगा। बहुत सारे uh, लोग जो है आपको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं शायद कि या like how can you crack C A P F exam in hundred days, how to prepare for C A P F exam in ninety days. Trust me, they are fooling you. I am not saying it is not possible at all, but I am saying that it is impossible for an average student. And when I take lecture here, I consider an average or above average student who is planning to become an officer. आप मतलब भाई पाणिनि के अवतार हो जो कि मतलब एक बार पढ़ लिया बस यहाँ आ गया, और आपका पढ़ने का स्पीड इतना ज़्यादा हो कि आप शेरलॉक होम्स के भी बाप हो, तो बात अलग है। लेकिन अगर आप एक एवरेज या अबव एवरेज स्टूडेंट हो और अगर आप दिल से चाहते हो कि आपको C A P F exam crack करना है, तो trust me guys, you have to start prepare actually ideally before one year, right. अगर पकड़ लो मतलब कुछ कारण की वजह से आप वो नहीं कर पाए, तो एटलीस्ट सिक्स मंथ्स से आपको उस बात को शुरू करना है। मैंने पिछला एक वीडियो लिया था जिसमें मैंने एक्चुअली वन ट्वेंटी डेज का डेज का प्रिपरेशन का प्लान दिया, जिसमें पेपर वन पेपर टू बोला था। तो बहुत सारे लोग ये बोल सकते हैं कि सर फिर उस वीडियो में तो आपने बोला था चार महीने में कर लो। ये मैं अज्यूम करके चलता हूँ कि कुछ थोड़ा बहुत बैकग्राउंड प्रिपरेशन आपने करके रखा है और अभी उसको बूस्टअप कैसे करना है सौ दिनों में, उसकी बात हमने उसमें की थी कि भाई इन सौ दिनों में आप थोड़ा सा इस तरह से करो, फिर पेपर टू को भी इग्नोर मत करो और फिर आखिरी के बीस दिनों में प्रॉपर रिविजन करो। लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता है कि आप तीन महीने में या चार महीने में इस एग्जाम को क्रैक कर दोगे। बहुत सारे लोगों को लगता है नोटिफिकेशन आ गया अब मैं पढ़ाई को शुरुआत करूंगा। तू पढ़ाई को शुरुआत करेगा तो भाई एक बात याद रखना, अगले साल की एग्जाम की तैयारी कर ले अभी से, नहीं होगा इस साल। So let me be very clear about this. If you really want to become an officer, be honest about your preparation, your capacity and about the level of exam, and make sure that when you go for it, you crack it. तो अगर सच में आपको लगता है कि आपको एग्जाम क्रैक करना है और अगर अभी आप सोच रहे हो कि मुझे पढ़ाई की शुरुआत पढ़ाई की शुरुआत करनी है, बहुत अच्छी बात है, अभी से पढ़ाई शुरुआत करो, लेकिन टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के लिए नहीं, टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के लिए।
खैर, ये जो लेक्चर है ये टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के स्टूडेंट्स के लिए ही है। तो आप लोग बोलोगे sir then why you are talking about hundred days. Now I am going to talk about hundred days of preparation for those who have already started. तो इन सौ दिनों में कैसा अप्रोच होना चाहिए, क्योंकि जैसे हम एग्जाम के करीब आते हैं थोड़ा सा कॉन्शियस हो जाते हैं, थोड़ा डर लग लगता है, लगता है कि भाई पता नहीं अभी सही ट्रैक पे चल रहा हूँ क्या, like exam is coming close and you know, तो थोड़ा सा एक अप्रोच अगर आपको थोड़ा पता चल जाए तो शायद आपको हेल्प हो सकता है। हो सकता है कि आपका अप्रोच जो है वो मैं जो अभी अप्रोच यहाँ शेयर करने वाला हूँ उससे भी बेहतर हो, लेकिन ये भी हो सकता है कि कुछ चीज़ें शायद आपको हेल्प करे। तो those who are already preparing for this exam, those who are very serious candidates, last lecture में भी मैंने इस चीज़ को आपको बोला था कि आप सीरियस हो तो उन लोगों के लिए ये वीडियो है। एक एक आगे बढ़ने से पहले एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आपने इस का इसके पहले का वीडियो नहीं देखा है, पेपर वन के रिगार्डिंग हमने फोर मंथ strategy वाला एक वीडियो बनाया था, तो इसको पहले बंद करो, पहले वो वीडियो देखो, उसके बाद इस वीडियो पे आओ, क्योंकि उस वीडियो में मैंने कुछ चीज़ें बताई है और वो अज्यूम करके मैं इस वीडियो में आगे वाली चीज़ें बताने वाला हूँ। तो आपको फिर समझ में नहीं आएगा कि यार ये सर क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि उस वीडियो में मैंने बुक्स के रेफरेंस के नाम बताए थे, Syllabus के बारे में थोड़ा डिस्कशन किया था, ओवरऑल प्लानिंग के बारे में थोड़ा डिस्कस किया था, उसके आगे का प्लान हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। उस वक्त मैंने बोला था कि आपको पी वाई क्यूज का स्टडी करना है, लेकिन वो कैसे करना है वो आज डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। उस वक्त ऑलरेडी मैं Syllabus बता चुका हूं, बुक्स के नाम बता चुका हूं, अब उसको कवर कैसे करना है, रिवाइज कैसे करना है, अलग अलग सब्जेक्ट्स को कनेक्ट कैसे करना है, इन कुछ चीजों के बारे में आज का हमारा सेशन है, जो कि इन सौ दिनों में अगर आप उस तरह से जाते हो तो शायद आपने अब तक जो काम किया है वो और थोड़ा सा उभर के बाहर आएगा, ठीक है। देखिए, एग्जाम जो है capf की या for that matter any competitive exam, पकड़ लीजिए मैं छह महीने से प्रिपेयर कर रहा हूं, तो पकड़ लीजिए मैं फर्स्ट ऑफ जैन से प्रिपेयर कर रहा हूं, अज्यूम करके चलो। तो कभी कभी ये सवाल आप लोगों को आना चाहिए कि first of first of Jan या ट्वेंटिएथ ऑफ फेब्रुवरी को जो मैंने पढ़ा वो मुझे याद है क्या? And if I am not remembering that, if I am not able to remember that, then sometimes you know you should ask yourself, does that mean that the study I did on first of January or twentieth of Feb is lost? वो पूरी तरह से काम से चला गया? There are chances, क्योंकि अगर आपने रिवीजन नहीं किया है, if you have not revised the stuff, then you can say seventy or eighty percent of it is already lost. क्या आप ये चाहोगे कि अगर आप बहुत सीरियसली कुछ प्रिपेयर कर रहे हो तो जो मैंने ऑलरेडी पढ़ चुका हूं लेकिन मैंने रिवाइज नहीं किया तो मेरे दिमाग से निकल गया, और अगर एग्जाम के दिन अगर वो काम नहीं आया तो you can say that was a waste of day.
बोलने के लिए तो मैं बोलता हूं कि I am preparing for six months, for four months, five months, one year, लेकिन जो मैंने अब तक काम किया है अगर वो मुझे एग्जाम के दिन में काम नहीं आता है, अगर याद नहीं आता है, that means you are at the loss. जो यूपीएससी है वो आपका ये नहीं देखने वाली कि भाई नहीं ये बंदा तो भाई एक साल से प्रिपेयर कर रहा है तो इसको ना कंसिडर कर लेते हैं। आपकी एग्जाम ही आपका रिफ्लेक्शन है, that's it, आपके एग्जाम का स्कोर बेसिकली, है ना। तो हमें ये सारी चीज़ों के बारे में सोचना है। तो अभी ये जो तीन महीने हैं इसमें भी इस तरह से पढ़ाई करना कि एक एक दिन एक्चुअली काउंट हो और आपको एंड में उसका बेनिफिट हो। तो उस एंगल से हम लोग आज बात करने वाले हैं। सबसे पहली बात जिस टॉपिक के बारे में मैं बात करने वाला हूं वो है, like you should know that we are going to talk about paper one in this video, and in this video we are going to first talk about P Y Qs. तो मैंने लास्ट वीडियो में भी बोला था कि P Y Qs जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं, क्योंकि एग्जाम की जो लेवल है और एग्जाम का जो पैटर्न है ये दोनों चीजें P Y Qs cover करता है। जब मैं पढ़ता हूं तो मुझे कैसे समझ में आएगा am I up to the mark और नॉट, वो तो P Y Qs से समझ में आएगा। और एग्जाम का जो पैटर्न है, एग्जाम का पैटर्न कैसा है, रिटन एग्जाम है क्या भाई, पेपर वन की बात कर रहा हूं, नहीं, ऑब्जेक्टिव एग्जाम है, एमसीक्यूज है। तो जितना मैं P Y Qs को देखता हूं उतना मैं एग्जाम के करीब जाता हूं, एग्जाम को समझ पाता हूं। बहुत बार लोगों को लगता है कि सर प्लीज इतना पढ़ना है, आप और बोल रहे हो P Y Qs देखो टाइम नहीं है, लेकिन आप जो पढ़ रहे हो ना वो वेस्ट है, utter waste. If you are not looking at P Y Qs. और वो कैसे अटर वेस्ट है मैं अभी आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा। You, if you are if, if you think that studying equals to reading, then you are again fooling yourself. P Y Qs कितने इंपॉर्टेंट है और कैसे उसको करना है मैं आपको बता रहा हूं अभी, ठीक है। सबसे पहली बात तो P Y Qs, फिर सर कौन कौन से P Y Qs लेना है, कम से कम दस साल के P Y Qs लेना चाहिए। दो हज़ार तेरह या बारह, ग्यारह से भी पॉसिबल हो, C A P F की बात कर रहा हूं मैं, है ना। सबसे पहले तो उनका प्रिंट आउट मार लो, या फिर अगर कोई रेडीमेड बुक मार्केट में अवेलेबल है जो कि मतलब P Y Qs उन्होंने दिए हैं पिछले दस पंद्रह साल के, और कुछ कुछ किताबों में बहुत अच्छा होता है कि वो सॉर्ट आउट करके देते हैं कि ज्योग्राफी की ये है, हिस्ट्री की ये है, फिर पूरे पेपर भी उसमें देते हैं और सेक्शन वाइज भी देते हैं। It is always beneficial to get such book when you are planning to prepare for competitive exam, so get such book. अच्छा, उसके अलावा मैं आपको ये सजेस्ट करना चाहूंगा कि सिर्फ C A P F के दस साल के पेपर मत लो। सी डी एस नाम का एग्जाम होता है, साल में दो बार होता है, और उसका और C A P F का लेवल जो है एग्जाम का जो सवाल पूछते हैं वो मोर और लेस सेम है। सी डी एस के क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करो, उसका प्रिंट आउट मारो और पी डी एफ अपने साथ में रखो। अब सी डी एस का अगर साल में दो बार होता है और अगर आप दस साल का कैलकुलेट करते हो तो बीस क्वेश्चन पेपर मिल गया आपको, C A P F के दस हो गए तीस। और मैं आपको रिकमेंड करूंगा एन डी ए नाम का एग्जाम होता है, वो भी साल में दो बार होता है, वो भी दस साल के आपको बीस पेपर मिल जाएंगे। तो कम से कम फिफ्टी क्वेश्चन पेपर्स आपके सामने है, आपके साथ है हमेशा।
आपका रोज का जो शेड्यूल है उसमें ऐसे होना चाहिए कि आप जैसे ही पढ़ पढ़ के बोर हो जाते हो, क्वेश्चन पेपर उठाओ, उसको थोड़ा सा घुमाओ, कुछ क्वेश्चन देखो, ट्राई करो। लेकिन वो सर अभी पढ़ा ही नहीं है तो आंसर कैसे आएगा? नहीं आएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। जब आपको ऐसे लगता है कि अब मुझे नहीं पढ़ना है, कुछ मत करो, जाओ पी वाई क्यू कोई प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठाओ, कुछ देखो, अच्छा हिस्ट्री का कोई सवाल मिल गया, अरे यार ये तो मुझे पता ही नहीं है, ये तो कुछ सोशल रिफॉर्म्स के बारे में है और मैंने पढ़ा ही नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा आ, क्या लिखा है यहाँ, ओके राजा राम मोहन रॉय, ओके तो मैं काम करता हूँ। फिर मैंने खोला, पकड़ लो मैं स्पेक्ट्रम रेफर कर रहा हूँ मॉडर्न हिस्ट्री के लिए, मैंने स्पेक्ट्रम खोला, देखा वहाँ कहाँ दिख रहा है राजा राम मोहन रॉय, ओके ओके ये आ गया उनका ब्राह्मो समाज और मूवमेंट। फिर उस चक्कर में मैं क्या करता हूँ, पढ़ लेता हूँ उसको, क्योंकि मुझे उस सवाल का जवाब तो मिल गया, लेकिन मुझे लगता है चलो अभी देख ही लेते हैं, उसके आगे का पीछे का थोड़ा देख लेता हूँ। ये भी पढ़ाई करने का एक बहुत अच्छा तरीका है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यही तरीका है, लेकिन इसको सप्लीमेंट्री बोल सकते हैं। मतलब ऑलरेडी मैं पढ़ाई, देखो आपके पास कुछ किताबें हैं, आपको Syllabus जो है वो पढ़ के खत्म करना है। अब पढ़ के खत्म कर, हम तो इस तरह से बोलते हैं ना भाई कि मतलब पढ़ के खत्म करना है, जैसे कि पढ़ने के बाद सारा अपने आप यहाँ आके स्टोर भी हो गया और जब मुझे चाहिए मैं निकाल सकता हूँ। ऐसा कुछ नहीं होता है, इसलिए तो हमको रिवीजन करना पड़ता है। तो क्वेश्चन पेपर का भी एक अप्रोच है। मैंने मैंने क्वेश्चन पेपर देखा, उसका क्वेश्चन देखा, क्वेश्चन देखने के बाद मुझे लगा कि ओके चलो मैं देखता हूँ कहाँ रेफरेंस है इसका, ज्योग्राफी कौन से बुक में है, एन सी ई आर टी में देखता हूँ। थोड़ा टाइम जाएगा आपका, लेकिन उस प्रोसेस में ना you stick to the study, you feel interest in the study, क्योंकि आप कुछ ढूंढ रहे हो। नॉर्मली जब मैं पढ़ता हूँ ना तो ऑलरेडी आपको पता है कि अगले पेज पे कुछ ना कुछ है, तो आप पक जाते हो, बोर हो जाते हो, अरे यार कितना खत्म करो, अभी हो गया दो घंटा भी नहीं पढ़ना। लेकिन जब आप एक क्यूरियोसिटी लेके उस किताब उसी किताब की तरफ जाते हो तो आपका अप्रोच अलग है, आप थोड़ा इंटरेस्ट से उसको देखते हो, नहीं मिलता है तो दूसरे पेज पे ढूंढते हो, फिर आपको नहीं मिलता है तो शायद विकीपीडिया पे सर्च करते हो, इधर सर्च करते हो। इस प्रोसेस में जो पढ़ाई होता है और इधर उधर की इंफॉर्मेशन भी आप कलेक्ट करते हो, तो एक कंप्रहेंसिव अंडरस्टैंडिंग खड़ी हो जाता है उस क्वेश्चन के रिगार्डिंग और उस टॉपिक के regarding. And this is one of the good way to approach. तो मैं आपको कह रहा हूं कि आपके पढ़ाई का मतलब आपकी पढ़ाई मतलब कॉम्बिनेशन होना चाहिए। नॉर्मल आप जो पढ़ रहे हो, नोट्स बना रहे हो या नहीं बना रहे हो, अंडरलाइन कर रहे हो और फिर क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हो, और कभी कभी जस्ट क्वेश्चन पेपर के थ्रू मैं किताब की तरफ जा रहा हूं और आ, मतलब ढूंढ रहा हूं कि क्या है क्या नहीं। तो ये चीज भी बहुत बढ़िया है, आप एक बार ट्राई करके देखो। मतलब मैं बोलता हूं ना कि दिन भर आपका ऐसा होना चाहिए कि मतलब एक भी दिन ऐसा खाली नहीं जाना चाहिए कि आपने क्वेश्चन पेपर को मतलब गो थ्रू नहीं किया। मतलब दो घंटा बैठ के तो आपको पेपर सॉल्व करना ही है। और मैं ये बोलता हूं कि अलॉन्ग विथ आपके पीवाईक्यूज आप टेस्ट सीरीज भी लगाओ ही लगाओ, कोई भी लगाओ, avks भी अपनी टेस्ट सीरीज कंडक्ट कर रहा है, लेकिन टेस्ट सीरीज लगाओ, ऑनलाइन कुछ आपको और पेपर मिलेंगे वो सॉल्व करो, कुछ मार्केट में किताबें हैं जिन्होंने कुछ मॉडल क्वेश्चन पेपर्स देके रखे वो सॉल्व करो। जितने ज्यादा क्वेश्चन पेपर सॉल्व करोगे उतना आप एग्जाम के करीब हो। अगर आप सिर्फ पढ़ रहे हो और अगर आप सौ से कम, I am saying hundred, सौ से कम क्वेश्चन पेपर्स अगर आप सॉल्व कर रहे हो, इसका मतलब आप अप टू the mark नहीं हो।
अब अगर सौ क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने हैं और सौ दिन बाकी है तो पकड़ लीजिए रोज एक करना है, मतलब रोज दो घंटा बैठ के आपको क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना है, तो उसमें आपका दो घंटा चला गया। अगर ढंग से सोचे ना तो आपको बारह घंटे भी कम पड़े, क्योंकि आपको दो घंटा पेपर टू के लिए देना है, दो घंटा क्वेश्चन पेपर सॉल्व के लिए सॉल्व करने के लिए देना है, फिर ज्योग्राफी हिस्ट्री भी पढ़ना है, फिर पीवाईक्यूज भी देखना है, है ना, कुछ करंट पढ़ना है, तो इन सब में आपका। लेकिन इससे होता क्या है, ये जो अलग अलग चीजें रोज आपको करनी है, इससे आप जो है पढ़ाई में बने रहते हो, एक ही चीज रिपीटेटिव करके बोर नहीं होते हो और मैक्सिमम चीजें यहाँ स्टोर रहने के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि आप एक ही चीज को या अलग अलग चीजों को अलग अलग तरीके से पढ़ रहे हो। तो क्वेश्चन पेपर का ये जो अप्रोच है बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सिर्फ पढ़ोगे तो आप क्वालिफाई नहीं होंगे, मैं आपको बता रहा हूं। क्वेश्चन पेपर आप जितना सॉल्व करोगे उतना आपके चांसेस बढ़ते हैं एग्जाम में क्वालिफाई होने के। तो ये हो गई भाई एक बात कि पीवाईक्यूज और दूसरे क्वेश्चन पेपर्स टेस्ट सीरीज जो है, it is very important for you to get qualify in this exam. ठीक है, ये हो गई एक बात। बहुत सारे लोगों को एक ये सवाल होता है कि आ, सर ये सब तो ठीक है, लेकिन जो पढ़ रहे हैं ना वो भी कहाँ कवर हो रहा है, और प्रेशर दिन ब दिन बढ़ते जा रहा है, ऊपर से पेपर टू भी बीच में आ रहा है, लिखने बैठते हैं तो कुछ आता नहीं है, फिर वहाँ फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, फिर पढ़ने बैठते हैं तो बैक ऑफ the mind ये चलते रहता है कि भाई पेपर टू का भी कुछ नहीं हुआ, पेपर वन का भी इतना सारा बाकी है। और सबसे गंदी बात तो तब होती है जब क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते हैं। बहुत सारे बच्चे इसलिए क्वेश्चन पेपर सॉल्व नहीं करते क्योंकि फिर नहीं आएगा या रॉन्ग हो गया और पढ़ा तो था फिर भी नहीं आया, तो और मोरल डाउन हो जाता है। ये कोई लॉजिक नहीं है, मतलब ये होने ही वाला है, क्योंकि आपकी मेमोरी इतनी शार्प नहीं है कि बहुत सारा इंफॉर्मेशन स्टोर तो करती है लेकिन उस वक्त वो बाहर निकालेगी इसकी गारंटी नहीं है। तो उसको करते रहना है, ये नहीं सोचना है मतलब अरे यार ये तो मेरा बहुत बड़ा इंसल्ट हो गया कि मैंने पढ़ा और फिर भी मुझे नहीं आया। ऐसे इंसल्ट पचाना सीख लो और बार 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 वो करते रहो, ठीक है। आ, लेकिन एक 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 चीज़ होती है कि बच्चों का ये बोलना होता है कि सर कैसे कवर करें समझ में नहीं आता, मतलब बहुत सारा Syllabus है और फिर पढ़ते रहते हैं और फिर हमें मतलब अभी इतना सर ज्योग्राफी भी बाकी है, फिर पॉलिटी भी तो सर लक्ष्मीकांत सर का किताब देखा कितना बड़ा है सर, वो सब। I understand all this stuff. इसके लिए मैं आपको एक छोटा सा सजेशन देना चाहूँगा। वो सजेशन थोड़ा आड़ा टेढ़ा है लेकिन आप एक बार ट्राई करो तो आपको उसका बेनिफिट सामने आएगा। किसी चीज़ के बारे में पढ़ते हो ना तो जितना किताब में दे रखा है, सुन लो ध्यान से, किसी चीज़ के बारे में पढ़ते हो, how to cover, I am addressing this question sir पूरा Syllabus कवर कैसे करें। और मैं आपको उल्टा तरीका बता रहा हूँ। आप बोलोगे कि Syllabus कवर करने का तरीका तरीका बताने के लिए सर कुछ बोलेंगे ये मत करो वो मत करो जल्दी से निपटा लो। नहीं नहीं, मैं उल्टा तरीका बता रहा हूँ, सुन लो मेरी बात। कवर करने के लिए जो टॉपिक आपको दे रखा है, पकड़ लीजिए एन सी ई आर टी की किताब में फिजिकल ज्योग्राफी की किताब है जिसमें रिवर सिस्टम इन इंडिया उसके बारे में पूरा दे रखा है। तो पकड़ लो अभी गंगा के बारे में तो अच्छा खासा डिस्क्रिप्शन होगा, लेकिन कोई एक छोटी रिवर है उसके बारे में बहुत ज़्यादा डिस्क्रिप्शन नहीं होगा, कोसी के बारे में नहीं होगा, या साउथ इंडिया की कोई छोटी रिवर है या कुछ ऐसा है तो उसके बारे में कुछ ज़्यादा डिस्क्रिप्शन नहीं है। तो उन्होंने कुछ तीन चार लाइन दे रखी है, उतना आपने पढ़ लिया, आपको याद ही नहीं रहने वाला, मैं आपको बोल रहा हूँ, क्योंकि आप उसके बाद दूसरा पेज पढ़ोगे, उसमें और दस पंद्रह नदियों की नाम आएगी, फिर रावी बियास सतलज आएगी उधर ऊपर, फिर नीचे और कुछ आएगी, फिर नर्मदा आएगी, है ना। सो और भी कुछ चीज़ें हैं जो फिर आपको ये सब मतलब बड़ी बड़ी रिवर्स के बारे में शायद आपको चीज़ें याद रह जाए, गोदावरी के बारे में, कावेरी के बारे में, लेकिन छोटे रिवर्स के बारे में या उस कुछ उसका कुछ स्पेसिफिक इशू है उसके बारे में आपको कुछ याद नहीं रहने वाला, क्योंकि इतने नाम आते हैं और हम बस उनको पढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं और हमको लगता है हो गया, कुछ नहीं हुआ भाई तेरा, तो क्या करे सर। और फिर जब सवाल आता है तो उसका जवाब नहीं आता और फिर हम पीछे मुड़ के देखते थे, अरे यार ये तो पढ़ रखा था, याद क्यों नहीं आया। कैसे याद रहेगा भाई, एक फ्लो में पढ़ा है, आगे बढ़ गया। कोई कंप्यूटर का मेमोरी तो है नहीं कि सब कुछ स्टोर करके रखा और जब सर्च का बटन दबाया अपने आप आ गया। तो जब पढ़ते हैं तो कोई छोटी चीज आती है तो उसके बारे में ज्यादा पढ़ो। कहां से पढ़े? विकिपीडिया। विकिपीडिया से पढ़ो, कोई और सोर्स होगा वहां से पढ़ो, आपने किसी क्लास के डिजिटल नोट्स या पी डी एफ आपके पास होगा वहां सर्च करो, या और कोई किताब होगी उसमें ढूंढो। नहीं तो विकिपीडिया बेस्ट है। Wikipedia Google I would say, सिर्फ विकिपीडिया नहीं, हो सकता है कहीं कहीं और जगह से उसकी इंफॉर्मेशन मिल जाए। तो पकड़ लीजिए, अगर आपके पढ़ने में कहीं एक ट्राइबल कम्युनिटी का नाम आया और एक दो कम्युनिटी का नाम आया और आप आगे बढ़ गए, अब आपको लगा यार सर इतना टाइम नहीं है, हर ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में कहाँ देखूँ। मानता हूँ हर ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में देखने जाओगे तो पूरा साल भी नहीं आपको वो सब होगा, लेकिन किताब में जितनी दे रखी है उसमें से कुछ कम्युनिटीज़ के बारे में मैं देख सकता हूँ क्या, कम से कम अगर मैंने इतना भी कर लिया कि वो कम्युनिटी के बारे में आपने गूगल पे डाला और अभी रिसेंट न्यूज़ में अगर कुछ है उसका तो वो पढ़ लिया, वो कम्युनिटी एग्जैक्टली उसका लोकेशन कहाँ है, थोड़ा मैप निकाला देख लिया, उनका कुछ स्पेसिफिक चीज़ है क्या। आप बोलोगे सर लेकिन ये सब वहाँ लिखा नहीं है तो मैं क्यों पढ़ूँ। आपको नहीं पता है कि यूपीएससी क्या सोच के क्वेश्चन बनाती है। यूपीएससी ये सोचती है कि जब एक ऑफिसर, टू बी ऑफिसर, जब कोई चीज़ पढ़ता है तो उस चीज़ को पूरी तरह से एक्सप्लोर करता है, उसके सारे एंगल्स देखता है। ये तो हो गया यूपीएससी का एंगल, मुझे क्या करना है उससे, हमें कौन सा फायदा होता है मैं आपको बताता हूं। कोई भी छोटी चीज़ या छोटा नाम बहुत बार याद नहीं रहता, लेकिन पकड़ लो उस छोटे कंसेप्ट की या चीज़ के बारे में, पकड़ लो दो तीन दोस्तों में थोड़ा ज़्यादा डिस्कशन हो गया तो दो महीने बाद आपको शायद पूरा डिस्कशन याद ना रहे ना रहे, लेकिन उस चीज़ का नाम कम से कम याद रहता है। और ये चीज़ हमें ना डेली लाइफ में भी आपने नोटिस की होगी कि नॉर्मली हमें नाम याद नहीं रहते या कोई चीज़ याद नहीं रहती क्योंकि हमने बस उतनी चीज़ का नाम याद किया है। लेकिन जब हम उस चीज़ के रिगार्डिंग बहुत ज़्यादा डिस्कशन करते हैं तो छह महीने बाद वो डिस्कशन याद ना आए, लेकिन कम से कम उतना नाम याद आता है। क्यों? क्योंकि हमने उसके बारे में बहुत ज़्यादा नॉलेज ले ले रखा है, डिस्कस कर रखा है, तो छोटी चीज़ तो याद रह जाती है।
यही चीज यहां भी अप्लाई करो। पकड़ लीजिए और एक एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं, और एक एग्जाम्पल देके मैं आपको बताता हूं। पकड़ लीजिए आप पढ़ रहे हो और फिर नाम आया दादा भाई नौरोजी, है ना, तो आप पकड़ लो आप कांग्रेस के अर्ली लीडर्स के बारे में पढ़ रहे हो and you come across Dadabhai Naoroji. तो उनके बारे में हो सकता है कि स्पेक्ट्रम किताब में कुछ दो चार चीज़ें दे रखी है, लेकिन ये मेरी जिम्मेदारी है कि मैं थोड़ा और उसको एक्सप्लोर करूं, गूगल पे जाऊं, विकीपीडिया पे जाऊं। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप आधा एक घंटा उस पर स्पेंड करो, लेकिन और दस पंद्रह मिनट में और दो तीन चीज़ें जो उनके बारे में पता चल रही है और वो वही अगर मैंने लिख ली, इससे होता क्या है कि देखो यूपीएससी क्या करता है, यूपीएससी कोई चीज़ को उठाता है और अगर आपने नोटिस किया है कुछ पुराने क्वेश्चन पेपर्स का ट्रेंड अगर आप देखोगे तो कोई चीज़ यूपीएससी उठाती है और वहां से थोड़ा उसके इधर उधर की कुछ चीज़ें इकट्ठा करके, है ना, पकड़ लो गांधी जी के बारे में सवाल पूछना है तो वो गांधी जी के बारे में सवाल इस तरह से पूछेंगे जिस तरह से आपने पढ़ा है उस तरह से सवाल नहीं पूछेंगे। उन चीज़ों के को, इन उन चीज़ों को भी मेंशन करेंगे जो शायद आपकी किताब में नहीं है, लेकिन हिस्ट्री में तो वो हो चुका है। हमें लगता है कि मैंने स्पेक्ट्रम पढ़ लिया तो सब कुछ कवर हो गया, नॉर्मली कवर हो जाता है, लेकिन it is not necessary. तो मेरी भी कोई जिम्मेदारी बनती है कि मैं, अच्छा जो पॉपुलर चीजें हैं ना उनके बारे में तो थोड़ा बहुत इंफॉर्मेशन होना ही चाहिए, लेकिन जो थोड़ी लेस पॉपुलर है, थोड़ी लेस पॉपुलर, उनके बारे में भी थोड़ा एक्सप्लोर कर लो, थोड़ा विकीपीडिया से इधर उधर से। उससे क्या होगा, आप किसी चीज के बारे में इतना पढ़ लो तो इतना तो कम से कम वो याद रहेगी। अगर आप इतना ही पढ़ोगे तो याद ही नहीं रहेगी, या इतना सा याद रहेगा और वो भी ब्लर हो जाएगा एग्जाम के दिन और खत्म हो जाएगा। तो कवर कैसे करते? अच्छा आप आप बोलेंगे लेकिन इसमें तो ज्यादा टाइम जाएगा सर, तो Syllabus कवर कैसे होगा? ये अभी आपको अभी लग रहा है, जब आप इन तरह इस तरह से Syllabus को कवर करते हो, और एक जो अगली चीज मैं आपको बोल रहा हूं वो अगर आप चीज करोगे तो आपको स्टार्टिंग में शायद लगेगा कि ये बहुत टाइम कंज्यूम कर रहा है, लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे, क्योंकि आपका ऑलरेडी नॉलेज धीरे धीरे बढ़ चुका है, आपको आजू बाजू की चीजें पता है, उसके वजह से जब आप आगे बढ़ोगे तो आपको आपका स्पीड बढ़ जाएगा। और फिर भी अगर सारा Syllabus कवर नहीं होता है फिर भी डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो आपने कवर कर रखा है वो कम से कम आपको एग्जाम में याद पूरी तरह से आएगा। वैसे भी हम हमेशा अपने आप को एक इल्यूजन में रखते हैं कि मेरा सब पढ़ के हो गया है सर, और एग्जाम के दिन अगर वो याद नहीं आने वाला होगा तो क्या फायदा है। So let's be very honest with ourselves, जो मैंने किया वो मुझे ढंग से पता है, क्योंकि मैंने उसके बारे में थोड़ा ये भी देखा वो भी देखा, है ना। किसी सिनेमा को देखते हैं, वेब सीरीज को देखते हैं तो उसमें कौन एक्टर था, उसका क्या बैकग्राउंड है, ये सब भी तो देखते हैं, और फिर किसको बोलते भी है बड़े चाव से। तो यहां भी ये सब काम आप कर सकते हैं, it will definitely help you, है ना। तो ये चीज एक दिमाग में आप रखो। दूसरी बात ऐसी है कि how to connect. See what is more important here, we read history then we read history and we just in that era, Lokmanya Tilak का इरा चालू है, भगत सिंह का इरा चालू है, तो उतना पढ़ते हैं उतना देखते हैं। ज्योग्राफी पढ़ते तो ज्योग्राफी पढ़ते हैं, पॉलिटी पढ़ते तो पॉलिटी पढ़ते हैं।
ये जो सारे सब्जेक्ट्स है ये कोई वाटर टाइट कंपार्टमेंट्स नहीं है, they are not, they are connected to each other. And कभी कभी तो हमको लगता है ये क्यों कनेक्टेड है भाई, इतना अपना अलग से पढ़े, इतना अपना अलग से पढ़े, वो सही है, but that is not reality. जितना आप कनेक्ट करके पढ़ोगे आपका नॉलेज बेस बढ़ेगा और चीजें इंटरलिंक करके पढ़ोगे तो याद भी रहेगी। सिंपल एग्जांपल देता हूं, पकड़ लीजिए government of India act nineteen thirty five. Government of India act nineteen thirty five जो है वो पॉलिटी में भी रिलेवेंट है क्योंकि हमारा सिक्सटी सेवेंटी परसेंट कॉन्स्टिट्यूशन हमने वहां से उठाया है, और वो हिस्ट्री में भी रिलेवेंट है क्योंकि वो नाइनटीन थर्टी फाइव में आया था, फ्रीडम स्ट्रगल में बहुत उसका बड़ा इंपॉर्टेंस है, है ना। तो ये चीजें ध्यान में रखो। पकड़ लो अगर आपको कोई सोशल इशू पे ऐसे लिखना है, पकड़ लो वुमन का कोई इशू है, तो आज का करंट का जो इशू चालू है, let it be domestic violence, rape और अनटचेबिलिटी का सिस्टम का कोई इशू है, तो आप अगर पीछे जाओगे तो सोशल इशू जब आप पढ़ रहे हो लाइक बिफोर नाइनटीन हंड्रेड, जब बहुत सारे सोशल रिफॉर्मर्स थे, उन्होंने बहुत बड़ा काम किया है, तो उनका रेफरेंस, तो जब मैं पढ़ रहा हूं ना, ओके ईश्वर चंद्र विद्यासागर के बारे में उन्होंने क्या क्या किया था, ओके, तो इस चीज को ना मैं पेपर टू में भी अगर वुमन का कोई ऐसे आ गया तो एज ए इंट्रोडक्शन इस्तेमाल कर सकता हूं कि सर नाइनटीन हंड्रेड में भी हमारे यहाँ इतनी बड़ी सोच वाले लोग थे जिन्होंने ऐसा काम किया है, और आज हमें क्या हो गया है कि हम लोग इतना छोटा सोच रहे हैं, आज भी हम उसी कास्ट के चक्कर में अटके हुए हैं, आज भी हम पैट्रियार्कल सोसाइटी फॉलो करते हैं। So like can we say that we have really made a progress? और फिर ये आपका बढ़िया इंट्रो हो गया, और फिर आप एक्सप्लेन करो कि सर देखिए डेटा ये बोलता है इस तरह से, ये पेपर टू में हो गया और पेपर वन में भी आपको हेल्प करेगा, सपोर्ट करेगा। मतलब चीजें कनेक्ट करना बहुत बेहतर है। पकड़ लीजिए आप ज्योग्राफी पढ़ रहे हो, उसमें आपने पंचनद के बारे में पढ़ा, जो पांच नदियां हैं, रावी, बियास, सतलज, झेलम, है ना, तो इनके बारे में आपने पढ़ा, और इंडस, ये जो पांच नदियां हैं। अब ध्यान रखो, जब आप लाहौर का कांग्रेस सेशन के बारे में पढ़ोगे नाइनटीन ट्वेंटी नाइन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट कांग्रेस सेशन रहा है हमारे फ्रीडम स्ट्रगल के हिस्ट्री में, क्योंकि हमने उस वक्त पूर्ण स्वराज की डिमांड की थी, जवाहरलाल नेहरू उसके प्रेसिडेंट थे, and that was on the banks of Ravi river, है ना। तो पकड़ लो आप हिस्ट्री पढ़ रहे हो और वहां लिखा है कि that was on the banks of Ravi river, तो तुरंत मैप खोलो, एक मैप बुक ले लो, बहुत इंपॉर्टेंट है मैप बुक, मैप बुक ले लो, देखो भाई रावी रिवर कहां से पास हो रही है, फिर थोड़ा उसके मतलब देख ही रहे हो तो देख लो कि भाई ओके कहाँ से ओरिजिनेट होती है, कहाँ जा रही है, उसके रिगार्डिंग अभी कोई इशू है क्या, सोशल इशू है क्या, ओके अच्छा ये इशू है, ये तो मैं आर्ग्यूमेंट में लिख सकता हूँ, पेपर टू में ऐसे में लिख सकता हूँ, और वैसे भी मुझे पेपर वन में भी करंट में इसके बारे में पूछ सकते हैं तो मुझे पता होना चाहिए, तो वहाँ मैंने जस्ट लिख लिया कि ये रावी का ये भी इशू है। इस तरह से चीज़ों को कनेक्ट करके पढ़ोगे तो बहुत अच्छा पढ़ाई होगा। मैं जानता हूँ कि आप शायद आप सोच रहे हो सर ये सब आप पहले क्यों नहीं, मतलब अभी तीन महीने में क्या क्या करेंगे, इसलिए मैंने सेशन के स्टार्ट में ही बोल दिया कि जो लोग पहले से पढ़ रहे हैं और जो लोग बहुत सीरियस है उनके लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बस मैं अप्रोच चेंज करने को बोल रहा हूँ, और वो भी आपका जो चल रहा है उसमें जितना अडेप्ट हो सके उतना करो। बट जो मैं बोल रहा हूँ इसने मुझे खुद हेल्प किया था, राइट, और इसलिए मुझे लगता है कि ये बहुत बेहतर तरीका है पढ़ाई करने का।
तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स के बारे में हमने बात की। दिन भर आप क्वेश्चन पेपर के आसपास ही रहो, without question papers don't study at all. दूसरा, कवर कैसे करते हैं तो उस चीज के बारे में ज्यादा पढ़ो तो उतना तो कम से कम याद रह ही जाएगा। तीसरा, चीजों को कनेक्ट करो और उसके लिए कुछ एक्सप्लिसिट एफर्ट लेने की जरूरत नहीं है, बस कॉन्शियस होकर पढ़ना है। जब मैं पढ़ता हूं तो ये सोचना है कि अच्छा ये कहाँ आ गया भाई, ओके हाँ ये वहां मुझे काम आएगा, ओके ओके हाँ। तो इस तरह से मैं करंट पढ़ रहा हूं तो करंट जब मैं कुछ भी पढ़ता हूं, एनीथिंग when I read, पकड़ लो अभी कोई न्यूक्लियर पावर प्लांट एस्टेब्लिश हो रहा है उसके बारे में मैंने कुछ पढ़ा, तो तुरंत ये सोचना कि अरे यार सबसे पहले न्यूक्लियर पावर प्लांट कब आया था, कहाँ आया था, किसने लाया था, क्या पॉलिसी थी इंडिया की, कोई एक्ट है क्या इसके रिगार्डिंग। इस तरह से जब मैं पढ़ता हूं ना तो उसको पढ़ाई बोलते हैं। ये नहीं कि भाई नहीं मैंने करंट अफेयर्स में न्यूक्लियर पावर प्लांट के बारे में पढ़ा, भाई आठ दिन बाद अगर मैं आपको पूछूंगा ना तो गलती से आपको सिर्फ उस जगह का शायद नाम याद रहेगा, बाकी कोई भी इंपॉर्टेंट चीज याद नहीं रहेगी। लेकिन अगर आप उसको एक्सप्लोर करके उसके बारे में डिटेल ढूंढोगे तो आपको उतनी चीज तो कम से कम याद रही जाएगी और बाकी की चीजें भी बोनस में कुछ ना कुछ याद रह जाएगी। ये तरीका है पढ़ाई का, इसको पढ़ाई बोलते हैं। सिर्फ पढ़ना मतलब पढ़ाई नहीं है। तो कवर करो ज्यादा पढ़ के ताकि कम से कम याद रहेगा, और कनेक्ट करो चीजों को। The last uh, st- uh, मतलब uh, stuff which I am going to discuss is very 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 important. It is last but not the least, which is revision. Revision बहुत इंपॉर्टेंट है और हमारा रिवीजन करने का तरीका एकदम ही खराब है। लोगों को लगता है कि भाई मैंने ये टॉपिक पढ़ लिया तो अभी आठ दिन बाद पंद्रह दिन बाद मैं वापस वो टॉपिक पढ़ूंगा पढ़ूंगा उसको रिवीजन बोलते हैं। uh, कैसे उसको रिवीजन बोल सकते हैं? जब मैं एग्जाम में जाने वाला हूं तो मेरे सामने वो आपको ये बोलने वाला है कि भाई ये किताब है, ढूंढ के दिखाओ कि ये ये टॉपिक कौन से चैप्टर में है या कौन से पन्ने पे है। ऐसा होने वाला है क्या? एग्जाम में मेरे सामने किताब है क्या? ओपन बुक टेस्ट है क्या? नहीं है ना। तो मैं जब रिवीजन करता हूं तो किताब खोल के कैसे रिवीजन कर सकता हूं? रिवीजन किताब बंद करके ही होनी चाहिए। लेकिन सर फिर कैसे, मतलब रिवीजन तो सर मतलब वही वही पढ़ना मतलब रिवीजन ना, वही वही पढ़ना मतलब revision. It is the worst way to go for revision. ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, सीधी बात करता हूं। रिवीजन करने के तीन बहुत बेहतर तरीके हैं जिसकी आपकी रिवीजन सही मायने में रिवीजन होगी। सबसे पहला और सबसे बढ़िया तरीका, एक ब्लैंक पेज और पेन लो और डिसाइड करो कि आज मुझे कौन सी चीज का रिवीजन करना है। ओके, तो आज मुझे जो है पॉलिटी का जो है जो अलग अलग कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज है उनका रिवीजन करना है जो मैंने अभी चार दिन पहले पढ़ी थी। ओके, तो सबसे पहले अलग अलग बॉडीज के नाम लिखो, election commission of India, U P S C जो भी है, है ना, उनके नाम लिख लिया आपने।
और अब क्या किया, एक पेज पे इलेक्शन कमीशन के बारे में मैंने जो पढ़ा था उसके बारे में मुझे जो याद आए, let it be very random. मतलब आपको अगर याद आए कि ओके तीन लोग होते हैं, आर्टिकल का नाम याद आए, फिर और कुछ जो है आर्टिकल तीन सौ चौबीस का कोई लाइन याद आए, फिर और भी इलेक्शन कमीशन के बारे में, उसकी पावर्स, उसके फंक्शंस के बारे में, उसके क्रिटिक्स के बारे में जो कुछ याद आए उसको रैंडमली लिखो। फिर यूपीएससी के बारे में लिखो, फिर और एक दो चीजों के बारे में लिखो, और थोड़ा जोर दो और सोचो। जो चीज आपने लिखी उसके ऊपर से आपको और कोई दूसरी चीज याद आ रही है क्या, वो सोचो। इतना सब होने के बाद जब आपको लगता है कि भाई इनफ, फिर किताब खोलो, देखो कि कौन सी चीजें मिस हो गई, कौन सी चीजें आपने लिखी और कौन सी चीजें आपने गलती से गलत लिख दी। मतलब आपको लगा कि ये लिखना था लेकिन अरे नहीं नहीं ये तो एज तो अलग है, सिक्सटी फाइव तो है ही नहीं इस केस में, ओके ये तो यहाँ है। और फिर वो पूरा क्रॉस चेक करना, यार ये चार चीजें तो बहुत इंपॉर्टेंट थी यार, मेरे दिमाग से कैसे निकल गई, अभी तो जब मैं पढ़ रहा हूँ तो मुझे पता है मैंने पढ़ी है। इसको बोलते रिवीजन। बिना किताब सामने रखे क्या मेरे दिमाग से बाहर निकल रहा है और मैं उसको लिख रहा हूं ऑन पेपर। थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है लेकिन बेस्ट वे ऑफ रिवीजन है। दो तीन बार करोगे ना तो चीजें अपने आप याद रह जाएगी। किताब कितनी भी बार रटोगे ना वो कॉन्फिडेंस ही नहीं आता कि मेरा रिवीजन हो गया है। वो बच्चे बोलते हैं सर मेरी तीन रिवीजन हो गई, दो रिवीजन हो गई, चार रिवीजन हो गई, लेकिन उसको ना अंदर से वो फील नहीं आता है कि मुझे पता है चीज़ें। वो क्योंकि वो तब आएगा जब आप किताब को बिना देखे उसको लिख के देखोगे ब्लैंक पेज पे। ये एक तरीका है। दूसरा तरीका है, कोई अपना दोस्त ग्रुप स्टडी करते होंगे या लाइब्रेरी में जाते होंगे या कोई फैमिली में भी कोई ऐसा होगा जो थोड़ा मैनेज कर सकता है, उसके उसको बोल दो कि भाई आज जो है शाम को मेरा ज्योग्राफी का इस चीज़ का रिवीजन तुझे लेना है, तो वो चैप्टर थोड़ा देख के रख, अगर तुझे चाहिए तो एक क्वेश्चन है वो देख के रख, लेकिन मैं बैठूंगा तू सामने बैठ, सवाल पूछ, मैं जवाब दूंगा। उसके हाथ में अपना दे दो और उसको बोलो पूछे और जवाब देने की कोशिश करो। जब सवालों के जवाब नहीं आएंगे, जब वो इंसल्ट करेगा कि भाई क्या तूने पढ़ रखा है, मजाक कर रहा है कि पढ़ रहा है, तो गंदा लगेगा और ताकत से पढ़ोगे। और अगर उसके सवालों के जवाब आते हैं तो इतना अच्छा कॉन्फिडेंस आएगा, लगेगा कि और पढ़ना है। तो दोनों हिसाब से वो बेहतर है। और तीसरा जो तरीका है वो एक्चुअली पहली चीज जो लेक्चर के स्टार्टिंग में मैंने बताई, क्वेश्चन पेपर सॉल्व करो, बहुत सारे पीवाईक्यू सॉल्व करो, टेस्ट सीरीज के क्वेश्चन सॉल्व करो, दिन भर क्वेश्चन पेपर के अंदर घुसे रहो। सेक्शनल पेपर होते हैं उनको सॉल्व करो। एक्चुअली uh, जैसे कि मैंने बोला बहुत सारी किताबें ऐसी होती है जो सेक्शन वाइज क्वेश्चंस देते हैं। मैंने कोई टॉपिक पढ़ा तो वो टॉपिक वाइज भी उनके क्वेश्चंस होते हैं, उनको सॉल्व करो। जब उस जब उस सवाल का जवाब आता है तो लगता है okay I am on track. और ऐसे नहीं करना है कि अभी मैंने टॉपिक पढ़ा और तुरंत सॉल्व किया। अभी टॉपिक पढ़ा तो तीन चार दिन बाद उस टॉपिक के ऊपर के क्वेश्चन पेपर लो, आठ दिन बाद लो और सॉल्व करो। सो, इस तरह से रिवीजन करना है। सबसे पहले ब्लैंक पेज पे लिखना जो याद आए वो, और फिर क्रॉस चेक करना कि क्या क्या मिस हुआ।
किसी के हाथ में किताब देना, क्वेश्चन पेपर जो भी है देना और उसको बोलना भाई तू सवाल पूछ। और तीसरा, खुद क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना। आखिरी चीज, रिवीजन साइकिल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको एकदम स्टार्टिंग में बोला था लेक्चर के कि पकड़ लो मैंने फर्स्ट ऑफ जनवरी से प्रिपरेशन चालू किया, लेकिन क्या मैं श्योर हूं कि उस दिन मैंने जो पढ़ा वो मुझे अभी भी याद है? और अगर उस दिन मैंने जो पढ़ा वो मुझे याद नहीं है या फिर एग्जाम के दिन याद नहीं आने वाला है, तो वो दिन वेस्ट ही हो गया ना। एक एक दिन इंपॉर्टेंट है, ये तीन महीने का तो एक एक दिन इंपॉर्टेंट है। तो कैसे करेंगे? छोटी सी एक डायरी बनाओ, बहुत छोटी भी नहीं, थोड़ी मिडल साइज, उसमें ना लिखो आज क्या तारीख है, seventh of May, seventh of May में मैंने क्या पढ़ा, एक्स वाई जेड, ठीक है। उसको दूसरे दिन तुरंत रिवाइज करो। एट्थ मई को रिवाइज कर लिया, तो अब एट्थ मई को आप, सेवंथ मई को आपने क्या लिखा, मैंने आज क्या पढ़ा। एट्थ मई को आपने क्या लिखोगे, आज मुझे क्या पढ़ना है प्लस कल का क्या रिवाइज करना है। फिर मैंने वो रिवाइज किया, ओके। अब आप बोलोगे कि ये जो मैंने एट्थ मई को रिवाइज किया ये मुझे कौन सी तारीख को रिवाइज करना है, पंद्रह मई को रिवाइज करना है। तो पंद्रह मई को आप वापस आठ मई को आओगे, आठ दिन माइनस करके, सात दिन माइनस करके, और देखोगे इस दिन क्या रिवाइज किया था, अच्छा उसका रिवीजन मुझे आज करना है। तो रिवीजन के मैंने तीन तरीके बताए हैं। एक रिवीजन का तरीका एक दिन अपनाओ, फिर नेक्स्ट टाइम जब आप करोगे आठ दिन बाद तो दूसरा तरीका अपनाओ, फिर पंद्रह तारीख को बाद आपने क्या किया, सात तारीख को पढ़ा, आठ तारीख को रिवाइज किया, फिर पंद्रह तारीख को दूसरी रिवीजन की, और आठ तारीख के बाद एक महीना मतलब आठ जून को तीसरी रिवीजन की। इससे क्या होता है, आपका जो रिटेंशन है वो बढ़ जाता है। तो लेकिन ये तभी होगा जब आप लिख के रखोगे कि आज मैंने क्या पढ़ा। दो चीजें लिखनी है, आज मुझे क्या पढ़ना है और आज मुझे क्या रिवाइज करना है, और रात को फिर देखना है कि जितना मैंने डिसाइड किया था उतना मैंने कवर किया क्या। लेकिन revision is very very important part of your study. आप ठीक से सोचिए, मुझे रोज का एक घंटा डेढ़ घंटा रिवीजन को देना है, फिर दो घंटा क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने के लिए देना है, दो घंटा पेपर टू सॉल्व करना है, और फिर बचे हुए टाइम में मेरा अपना खुद का पढ़ाई करना है। ये जब आप करोगे तब आपको समझ में आएगा कि टाइम कितना कम है और कितना मुझे डेडिकेशन देना पड़ेगा। Final cheese and we are done. Number of days count मत करो, नंबर ऑफ आवर्स काउंट करो। एक एवरेज बना लो कि मैं इतना घंटा पढ़ रहा हूँ, आठ घंटे से ज़्यादा मेरे से पढ़ाई नहीं हो रहा। वो तो धीरे धीरे बढ़ेंगे जब प्रेशर बढ़ेगा, तो नौ होंगे, दस होंगे, बारह भी होंगे शायद, लेकिन आठ घंटे में पढ़ रहा हूँ, eight into number of days करो, उसके हिसाब से कैलकुलेट करो कि मुझे ज्योग्राफी के लिए कितने चाहिए, हिस्ट्री के लिए कितने चाहिए, तब आप थोड़े रियलिटी के पास जाओगे। ये नब्बे दिन सौ दिन है ना, ये बेवकूफ़ बनाने का काम है। नंबर ऑफ आवर्स में करो, बढ़िया से करो, क्वेश्चन पेपर्स को अपने आसपास रखो, रोज गो थ्रू करो, चीज़ों को कवर करने के लिए उनके बारे में ज़्यादा पढ़ो, चीज़ों को कनेक्ट करो, और चीज़ों को रिवीजन साइकिल के थ्रू और रिवीजन करने के जो तीन तरीके मैंने बताए उनके थ्रू रिवाइज करो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर अभी पढ़ाई की, की शुरुआत की है तो दो हज़ार तेईस के लिए करो। इस साल की एग्जाम सेवन्थ ऑफ अगस्त को है, अगले साल की एग्जाम सिक्स्थ ऑफ अगस्त को है।
तो बीस मई तक जो आपको फॉर्म भरने की उन्होंने मतलब डेट दे रखी है, थोड़ा सोच के करो। अगर अभी प्रिपरेशन करने वाले हो और अगर आप लोग आपको लोग बता रहे हैं कि तीन महीने में कैसे क्रैक करते हैं, don't listen to them. If you really want to wear that uniform, just be honest with yourself. और अगर अभी से दो हज़ार तेईस की प्रिपरेशन करते हो ना तो बहुत बेहतर होगा, क्योंकि श्योर शॉट हो जाओगे, है ना। तो वो उस एंगल से सोचो। लेकिन जिन लोगों ने ऑलरेडी प्रिपरेशन चालू किया है उन लोगों के लिए वीडियो था और उन लोगों को ये वीडियो हेल्प करेगा, ऐसी मैं आशा करता हूँ। एंड यहाँ रुकता हूँ। All the very best.